जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं global conflict. तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को दुनिया के दो बेहतरीन single engine फाइटर Aircraft के बारे में बताऊंगा, जिनमें से एक है स्वीडन के साफ कंपनी के द्वारा निर्मित J S thirty nine Gripen fighter aircraft के सबसे आधुनिक वर्जन मतलब gripen E F, जबकि दूसरा Aircraft इंडिया के Hindustan Aeronautics Limited की तरफ से बनाया हुआ लाइट कॉम्बैट Aircraft Tejas के फ्यूचर वर्जन मतलब Tejas mark two medium weight fighter. वैसे अगर देखें तो Tejas Mark 2 एयरक्राफ्टों के प्रोटोटाइप अब तक नहीं बना है, लेकिन इसका स्टील कटिंग सेरेमनी इसी साल के फरवरी महीने में हुआ था और संभावित नेक्स्ट ईयर इसका पहला Aircraft का रोल आउट हो और 2023 में एयरक्राफ्टों का फर्स्ट फ्लाइट हो। ऐसे में ये भी जानना जरूरी है कि इस कैटेगरी के अन्य फाइटर एयरक्राफ्टों के तुलना में Tejas Aircraft कितना बेहतर होगा। तो दोस्तों, डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, यहाँ पे जो स्वीडन के साफ ग्राइपिन Aircraft के बारे में बताऊंगा वो असल में आइकॉनिक ग्राइपिन Aircraft के सबसे आधुनिक वर्जन है। वैसे अगर देखा जाए तो स्वीडन के द्वारा ग्राइपिन एयरक्राफ्टों को 1988 से ही बनाया जा रहा है, जिनमें ए, बी, सी और डी जैसे वर्जन ऑलरेडी स्वीडिश एयरफोर्स के अलावा कई सारे अन्य एयरफोर्सेस में भी शामिल हो चुका है। पहली बार स्वीडन के तरफ से साल 2009 में इन एयरक्राफ्टों को अपग्रेड करके एक नया और बेहतरीन Aircraft निर्माण करने का इरादा बनाया गया था, जिनमें यह भी इरादा था कि पुराने सी और डी वर्जन के एयरक्राफ्टों को भी रेट्रोफिटेड करके मतलब उसे अपग्रेड करके ई वर्जन के एयरक्राफ्टों में तब्दील किया जाए। दोस्तों, स्वीडन के तरफ से नया एयरक्राफ्टों को निर्माण करने के पीछे असल कारण था उस समय स्वीडन के इन एयरक्राफ्टों को लेके कुछ देशों के द्वारा दिखाए जाने वाले इंटरेस्ट, जिनमें भारत भी शामिल था, क्योंकि उस समय भारत का एम एम आर सी ए का पहला टेंडर चल रहा था। स्वीडन के द्वारा ग्राइपिन Aircraft के सबसे पहला ई वर्जन को रोल आउट 2016 में किया गया, जबकि 2017 में एयरक्राफ्टों का फर्स्ट फ्लाइट हुआ और 2018 से एयरक्राफ्टों का प्रोडक्शन भी हो रहा है। फिलहाल ई और एफ वर्जन के Aircraft ब्राजील और स्वीडन के एयरफोर्स में ही ऑपरेट हो रहा है। जबकि अगर Tejas एयरक्राफ्टों को देखा जाए तो ये तेजस मार्क वन और मार्क वन ए के सक्सेस के बाद इंडिया का एक ऐसा प्रोजेक्ट है जिसमें इंडिया Tejas Aircraft को इस्तेमाल करके लाइट वेट नहीं बल्कि मीडियम वेट के फाइटर एयरक्राफ्टों को निर्माण करने की तरफ आगे बढ़ रहा है। दोस्तों, पहली बार ऐसे Aircraft के कॉन्सेप्ट मतलब Tejas mark two medium weight fighter aircraft के कॉन्सेप्ट को रिवील किया गया था एरो इंडिया 2029 के एयर शो के दरमियान, जबकि इसके बाद खबर यह है कि फरवरी महीने से ही इसके मेटल कटिंग सेरेमनी हो चुका है और फिलहाल इसका पहला प्रोटोटाइप का निर्माण किया जा रहा है। आशा किया जा रहा है कि प्रोटोटाइप को 2022 में रोल आउट किया जा सके और इसका फर्स्ट फ्लाइट 2023 में शुरू हो सके। ऐसे टोटल चार प्रोटोटाइप बनाने के लिए Hindustan Aeronautics Limited की तरफ से काम भी किया जा रहा है, जिसके कई सारे परीक्षणों के बाद संभावित आने वाले कुछ और सालों के बाद इन एयरक्राफ्टों को Indian Air Force में भी ऑपरेशनली शामिल कर लिया जाए। दोस्तों, ग्राइपिन एयरक्राफ्टों को अगर देखा जाए तो ये एक फोर प्लस जनरेशन के single engine light weight multi role fighter aircraft है, जिसका डिजाइन को delta wing canard configuration design भी कहा जाता है। वहीं पे अगर Tejas एयरक्राफ्टों को देखा जाए तो ये भी canard delta wing वाला Multirole combat aircraft है और ये भी single engine four plus generation के फाइटर Aircraft है। दोस्तों, स्वीडन के द्वारा बनाया हुआ ग्राइफिन ई एफ़ एयरक्राफ्टों के अगर स्पेसिफिकेशन को देखा जाए तो आपको पता चलेगा कि इसका जो ई वर्जन है वो असल में सिंगल सीटेड वर्जन है और एफ़ वर्जन असल में एक ट्विन सीटेड वर्जन है और इस वजह से एयरक्राफ्टों के लंबाई में भी थोड़ा अंतर है। जैसे कि ग्राइफिन ई Aircraft का लंबाई 15.2 मीटर मतलब 49 फीट 10 इंच के आसपास है तो वहीं पे एफ़ Aircraft का लंबाई 15.9 मीटर मतलब 52 फीट के आसपास है। पर बाकी के सभी फीचर्स दोनों एयरक्राफ्टों के वर्जन में एक ही बराबर है। ग्राइपिन ई एफ़ Aircraft के विंग स्पैन करीब करीब 8.6 मीटर मतलब 28 फीट 3 इंच के आसपास है, जबकि इसका हाइट 4.5 मीटर मतलब 14 फीट 9 इंच है। इस कॉन्फ़िगरेशन के साथ ग्राइफिन ई एफ़ Aircraft के विंग एरिया करीब करीब 30 मीटर स्क्वायर मतलब 320 स्क्वायर फीट के आसपास होता है, जबकि तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों के अगर कॉन्फ़िगरेशन को देखा जाए तो ये भी सिंगल और ट्विन सीटेड दोनों वर्जन में ही आने वाला है, पर इसके सिंगल और ट्विन सीटेड एयरक्राफ्टों के डायमेंशन के अंदर कोई भी अंतर नहीं है। अब तक के मिले हुए रिपोर्टों के मुताबिक Tejas mark two medium weight fighter एयरक्राफ्टों का लंबाई 14.6 मीटर मतलब 47 फीट 11 इंच के आसपास होगा, जबकि इसका विंग स्पैन 8.5 मीटर मतलब 27 फीट 11 इंच के आसपास होगा और इसका हाइट 4.86 मीटर मतलब 15 फीट 11 इंच के आसपास होगा, जिससे Aircraft के विंग एरिया 44 मीटर स्क्वायर या फिर 470 स्क्वायर फीट के आसपास होगा। मतलब दोस्तों, दोनों Aircraft के लंबाई चौड़ाई में ज़्यादा कुछ अंतर नहीं है, पर तेजस Aircraft के विंग एरिया ग्राइपिन एयरक्राफ्टों के विंग एरिया के तुलना में काफ़ी अधिक होने जा रहा है। एयरक्राफ्टों के वज़न को देखे तो आपको पता चलेगा कि ग्राइफिन ई एफ़ Aircraft के एम्प्टी वेट करीबन 8000 किलोग्राम और मैक्सिमम टेक ऑफ़ वेट करीब करीब 16,500 किलोग्राम के आसपास है, जबकि इस Aircraft के इंटरनल फ्यूल कैपेसिटी भी करीबन 3400 किलोग्राम है और इसका पेलोड क्षमता 5100 किलोग्राम के आसपास है, जबकि तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों के एक्सपेक्टेड वज़न को अगर ग्राइपिन एयरक्राफ्टों के वजनों के साथ कंपेयर किया जाए तो आपको पता चलेगा कि तेजस मार्क टू का भी एम्प्टी वेट 7850 किलोग्राम के आसपास होगा, जबकि इसका ग्रॉस वेट 11,300 किलोग्राम के आसपास हो सकता है, जबकि मैक्सिमम टेक ऑफ़ वेट करीब करीब 17,500 किलोग्राम के आसपास होने का संभावनाएँ हैं और इसका इंटरनल फ्यूल कैपेसिटी 3400 किलोग्राम से अधिक होगा, जबकि इसके पेलोड कैपेसिटी को भी लेकर एक्सपेक्टेशन किया जा रहा है कि संभावित ये 6500 किलोग्राम से अधिक हो। और दोस्तों, इससे कंक्लूजन ये बनता है कि तेजस मार्क टू Aircraft और ग्राइफिन Aircraft के एम्प्टी वेट एक बराबर होने के बावजूद तेजस मार्क टू Aircraft के मैक्सिमम टेक ऑफ़ वेट करीबन ग्राइपिन से 1000 किलोग्राम अधिक होगा और इसके पेलोड क्षमता भी ग्राइफिन ईएफ Aircraft के तुलना में करीबन 1400 किलोग्राम अधिक होगा। एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले अगर इंजनों की बात किया जाए तो ग्राइपिन ईएफ एयरक्राफ्टों में General Electric R M sixteen engine मतलब F four one four G E thirty nine E engine का इस्तेमाल किया गया है, जो कि एक आफ्टर बर्निंग टर्बोफैन इंजन है और इसका ड्राई थ्रस्ट करीबन 61.83 किलोन्यूटन और मैक्सिमम आफ्टर बर्निंग थ्रस्ट करीबन 98 किलोन्यूटन के आसपास है, जबकि तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों में भी अमेरिकी जनरल इलेक्ट्रिक के द्वारा निर्मित F four इंजनों के ही वर्जन का इस्तेमाल किया जाएगा। माना जा रहा है कि तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों के प्रोटोटाइप और इनिशियल कुछ वर्जनों में General Electric A four one four G E I N S six E P E after burning turbofan का इस्तेमाल किया जाएगा, जिसका ड्राई थ्रस्ट 58.5 किलोन्यूटन और मैक्सिमम आफ्टर बर्निंग थ्रस्ट करीबन 98 किलोन्यूटन है। पर बाद में इन एयरक्राफ्टों के इंजनों को भी इंडिजीनियस इंजनों के द्वारा तब्दील किया जाएगा और संभावित इसमें इंडिजीनियस 110 किलोन्यूटन वाले इंजनों का इस्तेमाल किया जाए। मतलब दोस्तों, दोनों एयरक्राफ्टों के इंजन एक ही है और एक ही बराबर इन इंजनों का फ़िलहाल थ्रस्ट कैपेबिलिटी है, लेकिन भविष्य में तेजस एयरक्राफ्टों के इंजनों को अपग्रेड करते हुए और पावरफुल इंजनों का इस्तेमाल किया जाएगा। दोस्तों, अब चलिए एयरक्राफ्टों के परफॉर्मेंस के बारे में जानते हैं। ग्राइपिन ई एफ़ एयरक्राफ्टों को लेकर कहा जाता है कि इसका मैक्सिमम स्पीड करीबन 2460 किलोमीटर पर आवर मतलब मार्क टू के आसपास है, जबकि इसके जो कॉम्बैट रेंज है वो भी करीबन 1500 किलोमीटर से अधिक है, जबकि इसका फेरी रेंज मतलब रिफ्यूलिंग के सहारे ये करीबन 4000 किलोमीटर से अधिक रेंज में ऑपरेट हो सकता है। एयरक्राफ्ट के सर्विस सीलिंग मतलब हाई ऑल्टीट्यूड में जाने का क्षमता भी करीबन 16,000 मीटर के आसपास है, जबकि इसका थ्रस्ट टू वेट रेशियो 1.04 है। एयरक्राफ्ट के टेक ऑफ़ के लिए कम से कम 500 मीटर के रनवे का आवश्यकता होता है, जबकि इसका लैंडिंग के लिए कम से कम 600 मीटर का रनवे का आवश्यकता होता है। जबकि दूसरे तरफ़ अगर तेजस मार्क टू एयरक्राफ्ट के अब तक अवेलेबल डेटा को देखा जाए तो इसका भी रफ्तार मार्क टू या उससे थोड़ा अधिक हो सकता है, जबकि ये 1720 किलोमीटर पर आवर के रफ्तार से क्रूज भी कर सकेगा। दूसरी तरफ़ एयरक्राफ्ट के कॉम्बैट रेडियस को लेकर कहा जा रहा है कि ये करीबन 1500 किलोमीटर से अधिक होगा, जबकि इसका रेंज 2500 किलोमीटर से अधिक होगा। एयरक्राफ्ट रिफ्यूल या फिर तीन ड्रॉप टैंक के सहारे कम से कम 3500 किलोमीटर तक उड़ान भर सकेगा। दूसरी तरफ़ एयरक्राफ्ट के सर्विस सीलिंग को लेकर कहा जा रहा है कि कम से कम ये 17,300 मीटर से अधिक होगा। एयरक्राफ्ट के thrust to weight ratio GE four one four engine के सहारे वन से अधिक होगा, जबकि इंडिजीनियस इंजनों के इस्तेमाल से ये थ्रस्ट टू वेट रेशियो इससे अधिक होगा। मतलब एयरक्राफ्ट के अगर परफॉर्मेंस को भी जांचा जाए तो आपको पता चलेगा कि दोनों एयरक्राफ्टों के स्पीड और रेंज लगभग लगभग एक ही है, लेकिन Tejas aircraft Gripen E aircraft के तुलना में थोड़ा अधिक ऑल्टीट्यूड तक जा सकता है, जो एक तरीके से कॉम्बैट में एयरक्राफ्टों को बेनिफिट भी देगा। अब चलिए दोस्तों, दोनों एयरक्राफ्टों के हथियारों के बारे में बात करते हैं। ग्राइपिन ई एफ़ एयरक्राफ्ट में मेन गन के रूप में एक 27 मिलीमीटर के रिवॉल्वर कैनन का इस्तेमाल किया गया है, जो सिर्फ़ सिंगल सीटेड मतलब ग्राइपिन ई एयरक्राफ्ट में ही अवेलेबल है, जबकि दूसरे तरफ़ इसमें 120 राउंड एमुनेशन को स्टोर किया जा सकता है। और अन्य हथियारों को लगाने के लिए ग्राइपिन एयरक्राफ्ट के इन नया वर्जनों में 10 हार्ड पॉइंट है, जिनमें तीन हार्ड पॉइंट अंडर फ्यूसलाज, दो हार्ड पॉइंट विंग टिप में और दो दो हार्ड पॉइंट अंडर विंग है। जबकि इसके अलावा जो आखिरी हार्ड पॉइंट है, वो असल में डेडिकेटेड हार्ड पॉइंट है, जिसमें सिर्फ़ फ्लेयर या फिर रेकॉन पॉट्स को लगाया जा सकता है। और मैं आप लोगों को पहले ही बता चुका हूँ कि इन हार्ड पॉइंटों के सहारे ग्राइपिन एयरक्राफ्ट करीबन 5100 किलोग्राम के एमुनेशन या फिर फ्यूल को लेकर उड़ान भर सकता है। तेजस एयरक्राफ्ट को अगर देखा जाए तो इसका मेन गन ग्राइपिन एयरक्राफ्ट के गन से थोड़ा अधिक ताकतवर होगा और ये 30 मिलीमीटर का कैनन होगा। लेकिन इसमें कितने एमुनेशन इनिशियली स्टोर हो सकेगा उसका कोई जानकारी अवेलेबल नहीं है। जबकि दूसरे तरफ़ तेजस Aircraft के हार्ड पॉइंट की संख्या भी ग्राइपिन ई एफ़ Aircraft की तुलना में अधिक है और इसमें करीबन तेरह हार्ड पॉइंट है, जिसका कैपेसिटी भी ग्राइपिन ई एफ़ Aircraft की तुलना में अधिक है और ये करीब करीब 6.5 टन के आसपास है। दोस्तों, हथियारों को अगर देखा जाए तो ग्राइपिन ई एफ़ Aircraft में एयर टू एयर मिसाइल के रूप में I R S T M nine Sidewinder A darter जैसे शॉर्ट रेंज मिसाइल, जबकि एमबीडीए मीटियोर जैसे लॉन्ग रेंज के एयर टू एयर मिसाइलों का इस्तेमाल होता है। एयर टू सरफेस रोल में इसमें के पी डी थ्री फिफ्टी जैसे स्वीडिश और जर्मन कंपनी के द्वारा बनाया हुआ क्रूज मिसाइलों का इस्तेमाल होता है, जबकि एंटीशिप रोल में इसमें R V S fifteen F नामक मिसाइलों का इस्तेमाल होता है। इसके अलावा इन एयरक्राफ्टों के द्वारा G U V twelve Paveway two laser guided bomb, mark eighty two bomb, G U V thirty nine S D V bomb और कई तरीके के ऑल्टरनेटिव स्मॉल डायमीटर ग्लाइड बॉम्बों का इस्तेमाल किया जा सकता है। तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों के हथियारों के फ़िलहाल प्लान को अगर देखा जाए तो आपको पता चलेगा कि भारत द्वारा इसमें फ्रेंच निर्मित माइका, ब्रिटिश निर्मित एसरैम जैसे मिसाइलों के साथ साथ beyond visual range air to air missile के रूप में मीटियोर और भारत के अस्त्र सीरीज़ के मिसाइलों के इस्तेमाल का इरादा बनाया जा रहा है। जबकि एयर टू सरफेस मिसाइल के रूप में इसमें ब्रह्मोस के एनजी वर्जन मतलब नेक्स्ट जनरेशन वर्जन के एयर लॉन्च क्रूज मिसाइल और निर्भय मिसाइलों के भी लगाने का इरादा बनाया जा रहा है, जबकि इसके अलावा स्टॉर्म शैडो मतलब स्कैल्प मिसाइल और क्रिस्टल मेज नामक इजरायली मिसाइलों को भी इस्तेमाल करने का इरादा बनाया जा रहा है। एंटी रेडिएशन मिसाइल के रूप में इसमें भारत द्वारा निर्मित रुद्रम के वन, टू और थ्री वर्जनों को लगाए जाने का प्लान बनाया गया है, जबकि इसमें बॉम्ब्स के रूप में प्रिसिशन गाइडेड कई तरीके के एमुनेशन जैसे कि स्पाइस या फिर भारत द्वारा निर्मित H S L D one hundred, two fifty, four fifty और फाइव हंड्रेड जैसे बॉम्ब्स के साथ साथ डीआरडीओ के ग्लाइड बॉम्ब और DRDO smart anti airfield weapon को लगाया जाएगा। इसके अलावा डीआरडीओ के Sudarshan laser guided bomb, cluster ammunition, loitering ammunition, DRDO के स्वाम और अनगाइडेड कई तरीके के बॉम्ब्स को लगाए जाने का इरादा बनाया जा रहा है। एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले एवियोनिक्स को अगर देखा जाए तो ग्राइपिन एयरक्राफ्टों में यूरोपियन कंपनी लियोनार्डो के द्वारा निर्मित Selex E S zero five Raven active electronical scan array radar लगाया गया है, जबकि इसके अलावा infrared search and tracking system, air to air और air to ground tactical data link system, wide area display, cargo helmet mounting display और कई तरीके के नाइट विजन सेंसर्स का इस्तेमाल किया गया है। दोस्तों, ग्राइपिन Aircraft में इस्तेमाल होने वाले राडार का रेंज के बारे में फ़िलहाल कोई पब्लिकली जानकारी नहीं है, जबकि दूसरी तरफ़ भारत के तेजस मार्क टू Aircraft में भारत के द्वारा ही निर्मित उत्तम active electronical scan array radar लगाने का इरादा बनाया जा रहा है, जबकि इसके अलावा इसमें भारत के defence aviation research and establishment के यूनिफाइड इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सूट और इसी कंपनी के द्वारा बनाया हुआ dual colour missile approach warning system जैसे इक्विपमेंटों को तो लगाया जाएगा ही, साथ में और कई तरीके के अत्याधुनिक एवियोनिक्स इसमें इस्तेमाल किया जाएगा, जिसका फ़िलहाल खुलासा नहीं किया गया। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।